ब्रिक्स के मंच से पीएम मोदी ने चीन और पाकिस्तान को आईना दिखाते हुए प्रचंड प्रहार किया। पीएम मोदी ने जहां आतंकवाद और उसके समर्थन करने वाले देशों को घेरा, तो वहीं यू एन में सुधार से लेकर भारत की आत्मनिर्भरता से दुनिया को वाकिफ भी कराया। ब्रिक्स में पीएम मोदी ने और क्या क्या कहा, देखते हैं न्यूज टॉप नाइन मोदी प्रहार में।
ब्रिक्स समिट के मंच पर पीएम मोदी ने चीन और पाकिस्तान को आईना दिखाया। आतंकवाद को लेकर पाकिस्तान पर करारा प्रहार किया। मोदी बोले, आतंकवाद दुनिया के लिए बड़ी समस्या है।
आतंकवादियों को समर्थन और सहायता देने वाले देशों को भी दोषी ठहराया जाए। विश्व की मानसिकता और वास्तविकता पर आधारित
ब्रिक्स के मंच पर पीएम मोदी ने कहा कि यू एन सिक्योरिटी काउंसिल में रिफॉर्म्स बहुत जरूरी हैं। उन्होंने कहा कि ब्रिक्स पारदर्शी तो है ही, दूरदर्शी भी है।
भारत का मानना है कि यू एन सिक्योरिटी काउंसिल में रिफॉर्म्स बहुत ही अनिवार्य है।
पीएम मोदी ने यू एन के अलावा दूसरे अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में भी सुधार की जरूरत बताई। पीएम ने कहा कि यू एन के अलावा दूसरे अंतर्राष्ट्रीय संगठन भी वर्तमान में वास्तविकताओं के हिसाब से काम नहीं कर रहे। W T O, I M F, W H O जैसे संस्थानों में भी सुधार होना चाहिए। ब्रिक्स के मंच से पीएम मोदी ने दुनिया को भारत की कोविड वैक्सीन को लेकर भरोसा दिया। पीएम ने कहा कि भारत की वैक्सीन उत्पादन और डिलीवरी क्षमता पूरे विश्व में मानवता के हित में काम आएगी। पीएम मोदी ने कहा कि भारत में अपने आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत एक व्यापक रिफॉर्म प्रोसेस शुरू किया है। इसका उदाहरण हमने कोविड के दौरान भी देखा, जब भारतीय फार्मा उद्योग की क्षमताओं के कारण हम पचास से ज्यादा देशों को दवाएं भेज पाए। दो हज़ार इक्कीस में ब्रिक्स के पंद्रह साल पूरे हो रहे हैं, जिसकी अध्यक्षता भारत करेगा। इस पर पीएम मोदी ने कहा कि दो हज़ार इक्कीस में अपनी अध्यक्षता के दौरान हम ब्रिक्स के तीनों स्तंभों इंट्रा ब्रिक्स सहयोग को मजबूत करने का प्रयत्न करेंगे। ब्रिक्स के मंच से पीएम मोदी ने दूसरे विश्व युद्ध की पिछहत्तरवीं वर्षगांठ पर शहीद हुए भारतीय सैनिकों को भी नमन किया। पीएम मोदी ने कहा कि भारत से भी पच्चीस लाख वीर इस युद्ध में Europe, Africa, South East Asia जैसे कई फ्रंट पर सक्रिय थे।
प्रधानमंत्री मोदी ने अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन से फोन कर बातचीत की, उन्हें चुनाव में जीत की बधाई दी। इस दौरान पीएम मोदी और बाइडेन के बीच कई मुद्दों पर बात हुई। दोनों देशों में संबंधों को मजबूत करने पर सहमति भी बनी। पीएम मोदी ने जो बाइडेन से बात के बाद ट्वीट किया और कहा कि हमने भारत अमेरिका रणनीतिक साझेदारी के लिए अपनी दृढ़ प्रतिबद्धता को दोहराया। प्रधानमंत्री ने अपने ट्वीट में लिखा कि हमने साझा प्राथमिकताओं और चिंताओं पर चर्चा की।
न्यूज टॉप नाइन रोज सुबह सात बजे और शाम सात बजे सिर्फ tv nine Bharatvarsh पर।